हेलो गाइस, मैं AMRISH SIR। हमारा आज का सेशन SUPERTET, जो हमारा टॉपिक होगा शिक्षण कौशल, उसमें हमने टॉप थर्टी क्वेश्चंस, ऐसे तीस क्वेश्चन समूह आपके समक्ष प्रस्तुत किया है जो आपके शिक्षण कौशल को समझने के लिए बहुत कारगर सिद्ध होगा। तो हम आज पहले क्वेश्चन से प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, सूचनाओं को जोड़कर समग्र रूप से समझना है, अर्थात सूचनाओं को इकट्ठी कर कर उनको आपस में मिलान कर कर उनको जोड़कर आप जो समझते हैं उसको ही हम संश्लेषण कहते हैं। नंबर दो, ज्ञान को स्थायित्व प्रदान करता है, अर्थात ज्ञान में योग्यता बदलाव लाता है। जब आप ज्ञान को छोटे-छोटे टुकड़ों में जोड़कर उनको इकट्ठा कर कर कुछ स्थायित्व ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उसको ही संश्लेषण कहते हैं। नंबर तीन, वर्तमान ज्ञान के बाद भूत अथवा भविष्य का ज्ञान देना है प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर। वर्तमान ज्ञान के बाद भूत अथवा भविष्य, अर्थात आप कोई भी ज्ञान प्राप्त करेंगे सर्वप्रथम आपको वर्तमान में ज्ञान को प्राप्त करना होगा, उसके बाद ही आप पास्ट में और फ्यूचर में ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। तो उसे क्या कहेंगे? प्रत्यक्ष से अप्रत्यक्ष की ओर। नंबर चार, आगमन विधि है उदाहरण से नियम की ओर। आगमन विधि पहले जो आपको पता है, जो आपको मालूम है, जो उदाहरण आप पे आते हैं उसके, उसको बेस बनाकर आप नियम की ओर बढ़ते हैं। नंबर पाँच, नियम से उदाहरण की ओर निगमन विधि, अर्थात नियम जब पहले ही आपने कोई नियम पढ़ लिया है तो वो विधि निगमन विधि कहलाएगी, उसके अनुसार चलना ही निगमन विधि कहलाएगा। नंबर छः, नए ज्ञान की खोज में सहायक है आगमन विधि। देखो, जब आप कोई नए ज्ञान को प्राप्त करेंगे, नए ज्ञान को सीखने की कोशिश करेंगे, तो आपको जो पहले ज्ञान आप पे आता है, उदाहरण आते हैं, उसमें कुछ थोड़ा बहुत उसके बारे में पता है, जो आप पहले आपको ज्ञान प्राप्त है, तो उसको आगमन विधि कहेंगे। नंबर सात, शिक्षक को शिक्षण प्रदान करना चाहिए आगमन से निगमन की ओर, अर्थात पहले उदाहरण से नियम की ओर, जो उसमें पता है, जो उसको आता है बच्चे को, उससे प्रारंभ करना चाहिए और उससे मिलान करने के बाद ही, उस टॉपिक को अटैच करने के बाद ही आगे बढ़ना चाहिए। नंबर आठ, खोज के फलस्वरूप प्राप्त ज्ञान। खोज अर्थात सर्च, जो आप सर्च करते हैं, खोज करते हैं, उससे जो परिणाम निकलता है उसको ही निगमन विधि कहते हैं। नंबर नाइन, निगमन विधि से शिक्षण होना चाहिए आगमन के पश्चात। निगमन विधि आपकी सूत्र विधि है, आपने खोज करके निष्कर्ष निकाला है, आखिरी निष्कर्ष है आपका, तो उस किसके पश्चात होना चाहिए वो? पहले आगमन, पहले आपको उसके बारे में कुछ थोड़ा बहुत ज्ञान होना चाहिए, ये आगमन के पश्चात होना चाहिए। नंबर टेन, निगमन विधि के जनक है अरस्तु। नंबर अलेवन, प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर निगमन विधि। नंबर ट्वेल्व, निगमन विधि है सामान्य से विशिष्ट की ओर। नंबर थर्टीन, योजना पद्धति है किलपैट्रिक की। नंबर फोर्टीन, किलपैट्रिक है प्रयोजनवादी। नंबर फिफ्टीन, प्रयोग में विश्वास करता है, कौन करता है? प्रयोजनवाद। जो प्रयोजन है उसमें कौन विश्वास कराता है? आपको प्रयोजनवाद कराता है। नेक्स्ट सिक्सटीन, प्रयोजनवाद के जनक है Dewey. Number seventeen, Helen Parkhurst जनक हैं डाल्टन विधि के। नंबर एटीन, किंडरगार्टन विधि के जनक हैं फ्रोबेल। नंबर नाइनटीन, निगमन विधि उपयोगी है उच्च कक्षाओं के लिए। निगमन विधि में बच्चा परिपक्व हो जाता है, अर्थात छोटे बच्चों को हम आगमन विधि से समझाते हैं, लेकिन जो उच्च कक्षाएं होती हैं उसमें बच्चों को आप निगमन विधि अर्थात सूत्र विधि के द्वारा, नियम के द्वारा सिखाते हैं, इसलिए उच्च कक्षाओं के लिए उपयोगी है। नंबर ट्वेंटी, किंडरगार्टन्स, गार्डन का शाब्दिक अर्थ है बच्चों का बगीचा, फुलवारी। Number twenty one, Maria Montessori जनक हैं मोंटेसरी विधि के। आर्मस्ट्रॉन्ग जनक हैं ह्यूरिस्टिक विधि के। नंबर ट्वेंटी थ्री, ह्यूरिस्टिक का शाब्दिक अर्थ है खोज करना। ह्यूरिस्टिक का शाब्दिक अर्थ क्या है? खोज करना, सर्च करना। नंबर ट्वेंटी फोर, ह्यूरिस्टिक शब्द का, जो ह्यूरिस्टिक शब्द है ये, ये कौन सी लैंग्वेज से आपको प्राप्त हुआ? ये ग्रीक भाषा का शब्द है, ये ग्रीक से आपको प्राप्त हुआ। नंबर ट्वेंटी फाइव, महात्मा गांधी जनक हैं बेसिक शिक्षा प्रणाली के। वर्धा योजना लागू हुई 1937, 1937 में। नंबर ट्वेंटी सेवन, सुकरात जनक हैं प्रश्नोत्तर विधि के। नंबर ट्वेंटी एट, संवाद विधि के जनक हैं प्लेटो। नेक्स्ट, ट्वेंटी नाइन, कविता इस विधि विधि द्वारा याद कराई जाती है पूर्ण से अंश की ओर। अर्थात उसको कविता समझाने के लिए आपको उसकी छोटी छोटी बारीकियां उसको बच्चे को समझानी होगी, उसके बाद ही वो उसको समझ पाएगा। यानी कि जो कविता को थोड़े शब्दों में अंकित किया गया, लिखा गया है, उसको अपने शब्दों में वाइट कर कर विस्तृत कर कर बच्चों को समझाना होगा कि इसका क्या अर्थ है, तो उसके अनुसार ही बच्चा उसको समझ पाएगा। शिक्षण होना चाहिए बाल केंद्रित। देखो आज की शिक्षा हमारी बाल केंद्रित शिक्षा है। तो गाइज हमारा ये आज का लास्ट क्वेश्चन था, हमने कंप्लीट किया है। तो आपको अगर हमारा ये सेशन अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Okay guys, thank you very much.